एक्जाम्पल नूम्बर 2 देखते हैं, मिनिमाइज एकल तो 200X प्लस 500Y, सब्जेक्ट दो कंस्टेंट, X प्लस 2Y ग्रेट अगन इकल तो 10, 3X प्लस 4Y लेस तन इकल तो 24, X,Y ग्रेट अगन इकल तो 0, तो यह तो हमारा करा कि तो X हमें 10,0 मिलेगा, इसका मतलब एक पॉइंट हमें यहां मिलवाए 10,0, इस पॉइंट को मैं एलग से लिख देता हूँ, this is 10,0, and in the similar way, put X equal to 0, you will get Y equal to 5, तो 0,5 दूसरा पॉइंट मिला, तो यह पॉइंट हमने इसको लोकेट करेगा, now 0,5 and 10,0 को मैं जॉइंट कर दूँगा, तो मैं जॉइंट किया, तो हमें यह लिख लेता हूँ, कि यह जो हमारा है, X plus 2Y greater than equal to 10 को रिपलेंट करेगा, तो अभी तो equal to 10 को रिपलेंट करेगा, लेकिन हम region calculate करते हैं, region find करते हैं, 0,0 को satisfy करेंगे, 0 greater than equal to 10, इसका मतलब क्या है, कि यह true होता है, नहीं true होता है, therefore, origin containing region इसका नहीं होगा, तो region इसका बाहर होगा, तो region हमारा इसका बाहर होगा, तो इस तरह से मैंने arrow बना लिया, और first quadrant नहीं देखना है, दूसरा, दूसरी inequality को जो हम plot करेंगे, तो वह देखें क्या हो, दूसरी inequality थी, x plus 4y less than equal to 24, तो y 0 रखेंगे, x हमें 8 मिलेगा, तो 8,01 पॉइंट मिला, इसी तरह से, यह वाला point हमारा है, 8,0, और इसी तरह से, हम x 0 रखेंगे, तो y हमें 0,6 मिलेगा, मतलब 0,6 मिलेगा, तो देखें, बहुत छोटा सा, देखने में आ रहा है, तो यह हमारा, 8,0 यह हो गया, and 0,6 हमारा ही हो गया, तो इस तरह से बनेगा यह, अब इसका देखें, रीजन काल्कुलेट करेंगे, तो इसमें यह ही रख लेते हैं, तो इसका इन इक्वेशन का जो नाम है, वो हो जाएगा, तो मारा 3x प्लस 4y, लेस तन इक्वल टू 24, अब और जिन इसको साटिस्फाई कर रहा, 0,0 रेस दें 24, तो इसकी लाइंग लिए नीचे का रीजन होगा, फिर से जहां दोनों कलर के एरो हैं, यहां पर दोनों कलर के एरो नहीं हैं, के वल इस रीजन में, तो यह वाला हमारा जो है, इस इन्ही इस constraints को सटिस्फाई करेगा, feasible रीजन जिसको चाहेंगे, तो यह हमारा feasible रीजन होगा, इसकी हमारे points देंए, यह corner points होगा, तो हमारा A हमने नाम दे दिया corner points and this is B and this point is C now corner points बहुत अफानी से हम calculate कर सकते हैं तो हमारा जो corner points होगा तो इन दोनों lines का intersection होगा तो क्या करेंगे इन दोनों को solve करेंगे इन दोनों को solve करने के लिए इसमें हम 3 से multiply कर देंगे तो 3x plus 6y equal to 30 इसको solve करने के लिए और this one is 3x plus 4y equal to 24 now क्या करेंगे? subtract कर देंगे तो minus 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 and this will be cancelled so this is 2y equal to what? 6 this is y equal to 3 y equal to 3 हम किसी भी equation रख देंगे for example हमने इसमें रख दिया तो x plus 3 to the 6 equal to 10 that is x equal to 4 तो x हमारा 4 आया that is 4,3 यह हो गया तो 4,3 हमारा corner point आगे अब देखें corner point काउन काउन से हो है a हुआ हमारा that is 4,3 b हुआ that is 0,6 c हुआ that is 0,5 तो तीन corner point हो गया इन तीनों काम z की value evaluate करेंगे तो z की value हमारे कितने हो जाएगी this is 200 plus into 4 this is plus 500 into 3 तो यह value जाहरे कितने हो जाएगी 200 4 to the 8 800 and plus 1500 so that will give you 2200 and in the similar way this will be 8 and 3 by the 15 15 and 8 2300 this will be 2300 and z equal to 0,6 रखेंगे to 500 into 6 that is 3000 okay and this will be 0,5 रखेंगे to 2500 to 2500 now check you have to find the minimized set therefore minimum value is what? it is 2300 so this is minimized set that is minimum value of z is 2300 at the corner point तो जाहरे किस corner point रखेंगे that is 4,3 पर तो यह मारा पाइलांसर तो बास दाफेंगे झाल झाल